इस वीडियो में जो है वो कंपैरिजन करने वाले हैं कि डॉट कॉम जो डोमेन होती है उसकी रिन्यूअल प्राइसेस की। तो तीन वेबसाइट मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहली जो वेबसाइट है वो है GoDaddy, यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी। फिर सेकंड वेबसाइट की अगर बात करते हैं तो सेकंड वेबसाइट जो है वो आपका नेमचीप है, यहाँ पे आप देख रहे होगे। और थर्ड वेबसाइट की बात करते हैं तो ये जो है वो बिग रॉक डॉट कॉम है, बिग रॉक डॉट इन। तो ये तीन वेबसाइट्स पे हम लोग जो है वो बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो है वो GoDaddy की बात करें तो यहाँ पे देखो कि वन ईयर की प्राइसिंग जो है वो यहाँ पे around nine forty nine rupees दिखा रही है और रिन्यूअल जो है वो around one thousand two hundred ninety nine rupees दिखा रहा है। तो आपको आइडिया लगा होगा कि देख रहे हो कि आपको एक साल में जो है वो आपको प्राइसेस ज़्यादा लग रही हैं। अगर वही मैं दो साल की प्राइसेस देखूं तो देखो दो साल की जो है प्राइसेस आपको कितनी दे, दे यहाँ पे देखने को मिलती है। तो दो साल की प्राइसेस थोड़ी सी अपडेट हो रही है, ओके। तब तक हम लोग जो है वो, हाँ, यहाँ पे आप देखो कि दो साल के लिए आपको one thousand seven hundred ninety eight लग रही है और जो रिन्यूअल चार्जेस है वो इससे भी ज़्यादा है, means two thousand five hundred ninety eight. अब वही जो है वो अगर बात करें कि जो है वो नेमचीप में, तो नेमचीप में अगर आप देखोगे तो नेमचीप वेबसाइट पे आप अगर आप यहाँ पे आओगे तो आपको जो है वो डॉट कॉम अगर आप रजिस्ट्रेशन की बात करें तो देखोगे कि यहाँ पे जो है वो फर्स्ट ईयर के लिए, फर्स्ट ईयर ये फर्स्ट ईयर की बात करें तो फर्स्ट ईयर में जो है वो आपको रजिस्ट्रेशन के लिए एट फिफ्टी वन लग रही है, लेकिन रिन्यूअल के लिए वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फिफ्टीन लग रही है। और ट्रांसफ़र का हम बात नहीं कर रहे हैं तो इसकी बात नहीं करेंगे। तो और दो ईयर के लिए वाला अगर आप देखना चाहते हो तो ये वाला आपको देखना होगा। अब यहाँ पे आप देखोगे कि रजिस्ट्रेशन में तो around one thousand seven hundred two लग रही है एंड रिन्यूअल में टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड थर्टी। तो मोर और लेस अगर बात करें तो जो GoDaddy की थी उतनी ही जो है वो आपको यहाँ पे बिग रॉक नेमचीप की भी देखने को मिल रही है। तो कुछ ज़्यादा खास अंतर नहीं है। और अगर तीन साल की अगर बात कर लेते हैं तो तीन साल के लिए भी आप देखोगे तो फाइव इयर्स के लिए भी अगर आप देखोगे तो six thousand five hundred seventy five. थोड़ा लॉन्ग टर्म में भी देखते हैं, जैसे तीन साल के लिए इनका जो है वो three thousand eight hundred ninety seven दिखा रहा है और जो नेमचीप है उसमें थ्री थाउजेंड तीन साल का three thousand nine hundred forty five. तो यानी कि मोर और लेस देखोगे एकदम मतलब हार्डली हंड्रेड या टू हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस है। तो इन सभी कंपनीज़ का ऐसा ही रहता है, आप समझ सकते हो। यहाँ पे around six thousand four hundred ninety five है और यहाँ पे around six hundred five hundred seventy five है। तो मीन्स बहुत ही सिमिलर है नेमचीप और GoDaddy में। और थोड़ा सा डिफरेंस देखते हैं अगर बिग रॉक की तरफ, तो बिग रॉक में जो है वो वन ईयर का लिए आपको रिन्यूअल के लिए आप यहाँ पे देखोगे तो वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड नाइनटीन लग रही है और इसमें भी जो है वो आप देखोगे तो वन थाउजेंड वन ईयर के लिए around one thousand three hundred fifteen लग रही है। तो इसमें भी जो है वो सेम ही है। और अगर फाइव ईयर की हम लोग कंपैरिजन कर रहे थे तो फाइव ईयर में आप देखोगे तो फाइव ईयर का रिन्यूअल जो है वो आ, कितना पड़ रहा है आपको, Means one thousand three hundred fifty nineteen per year लग रहा है, तो उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको निकल के आती है अराउंड सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास। फाइव ईयर के लिए यहाँ पे भी आप देखोगे तो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड है और इसमें भी जो है वो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास निकल के आ रही है। तो आई होप कि आपको एक आइडिया लग गया होगा कि जो है प्राइसेस है वो कैसी होती है डॉट कॉम की, और रिन्यूअल भी आपको कराना पड़ता है, तो इसका आइडिया आपको जो है वो पूरा क्लियर लग गया होगा।